नमस्कार दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है और आज हम बात करने वाले हैं जेट jet caousling2020 के रिगार्डिंग जो जो आपके डाउट्स कंफ्यूजन है उन सब डाउट कंफ्यूजन को इस वीडियो में हम ए, उनका सॉल्यूशन करेंगे कि जो क्या क्या डाउट कंफ्यूजन है। तो देखो, सबसे पहले तो बात करें कि जो जेट की काउंसलिंग है, जी दोस्तों, जो जेट की काउंसलिंग है वो कब से स्टार्ट होगी। तो जेट की काउंसलिंग है वो नौ तारीख से ही स्टार्ट हो जाएगी। जी दोस्तों, नौ दस से ही स्टार्ट हो जाएगी फ्राइडे को, उसी दिन आपका रिजल्ट आएगा और उसी दिन आपकी जो काउंसलिंग है स्टार्ट हो जाएगी। इस वीडियो में हम बात करेंगे स्पॉट काउंसलिंग क्या होती है, ऑन द स्पॉट काउंसलिंग क्या होती है, अपवर्ड क्या होती है और आपको कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स चाहिए वो, और जो डेट्स है कब से काउंसलिंग स्टार्ट होगी, वो सब कंप्लीट इन्फॉर्मेशन के बारे में इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं। तो सबसे पहले तो आपकी काउंसलिंग नौ तारीख को स्टार्ट हो जाएगी और तेरह तारीख को आपको है जो ऑनलाइन विकल्प फॉर्म शुल्क जमा करने और सुधार की अंतिम तिथि है। जी दोस्तों, तेरह तारीख आपकी अंतिम डेट रहेगी। उसके बाद आपको क्या है, सत्रह तारीख को आपकी फर्स्ट लिस्ट आ जाएगी और जो उसके बाद क्या होगा, सत्रह तारीख को, बीस तारीख को क्या करना है कि आपको अपवर्ड लगा सकते हो। जी दोस्तों, अपवर्ड क्या, तो देखो सबसे पहले हम बात करते हैं कि अपवर्ड क्या होता है। तो दोस्तों अपवर्ड ये होता है कि जैसे कि आपने पांच कॉलेज फिल किए हैं, पांच जो यूनिवर्सिटी फिल की है आपने, पांच या कितनी भी जितनी आपने कॉलेज फिल की है। अब यदि आपको सपोज आपको पाँचवें नंबर की कॉलेज मिल गई, आपको पाँचवें नंबर पे आपने कोटा यूनिवर्सिटी डाला है और आपको वो कॉलेज मिल चुका है, पाँचवें नंबर वाला कॉलेज आपको मिल गया है, तो अब आपके पास एक ऑप्शन रहता है। जी दोस्तों, आपके पास ऑप्शन रहता है कि आप अपवर्ड लगा सकते हो। अपवर्ड लगाने का मतलब है कि आपको उनका शुल्क होता है सात सौ से आठ सौ रुपये, जो नॉन रिफंडेबल होता है, जिसमें आपको क्या करना होता है कि उसके द्वारा आप सात सौ से आठ सौ रुपये दे के और अपवर्ड लगा सकते हो। तो अपवर्ड में क्या होगा कि जो यदि ऊपर की सीट खाली है, जी दोस्तों, यदि ऊपर की कॉलेज में सीट खाली है, यदि आपने पाँच नंबर पे कॉलेज फिल किया है, पाँच नंबर पे आपको मिला है पाँच नंबर वाला, और तो ऊपर वाले कॉलेज में यदि सीटें खाली है तो हो सकता है उसमें आपको कॉलेज मिल जाए। जो आपको काउंसलिंग में कॉलेज भरे हैं, यदि आपको पाँचवें नंबर का कॉलेज मिला है, जी दोस्तों, पाँचवें नंबर का या चौथे नंबर का कॉलेज मिला है और यदि आप अपवर्ड लगाते हो तो क्या होगा कि सपोज यदि आपने पाँचवें नंबर का कॉलेज मिला है तो यदि आप अपवर्ड लगाते हो तो यदि सीटें खाली है तो हो सकता है आपको चौथा कॉलेज मिल जाए, तीसरा मिल जाए, दूसरा मिल जाए, फर्स्ट मिल जाए, जिसमें भी सीटें खाली है वो मिल जाएगा। या फिर नहीं भी मिलता है तो यदि आपको कॉलेज नहीं मिलता है, आपने अपवर्ड लगाया है और सीटें खाली नहीं है, तो आपका वही कॉलेज रहेगा। जी दोस्तों, जो कॉलेज आपको अलॉट हुआ है, यदि आपको पाँचवें नंबर का कॉलेज अलॉट हुआ है तो आपको पाँचवें नंबर का कॉलेज ही अलॉट रहेगा। आपको दोबारा है वो चेंज नहीं हुआ है तो कोई बात नहीं, आपको वही कॉलेज रहेगा और उसमें जो आपके पैसे लगे थे अपवर्ड के वो आपको वापस नहीं मिलेंगे। आपको कॉलेज मिले या नहीं मिले, आपको अपवर्ड के पैसे नहीं मिलेंगे। इसके बाद आप दोबारा भी अपवार्ड लगा सकते हो, फर्स्ट काउंसलिंग में लगा दिए, फिर फर्स्ट बार में आपने नहीं मिला, फिर सेकंड बार भी आप अपवार्ड लगा सकते हो। और जब काउंसलिंग होगी स्टार्ट तब हम इनके बारे में और बता देंगे डिटेल से। तो अपवार्ड यही था कि जैसे कि हमने कॉलेज अपन को पाँचवें नंबर का कॉलेज मिला है और अपन अपवार्ड लगाते हैं, अपवार्ड की फ़ीस होती है सात सौ से आठ सौ रुपये, सात सौ से आठ सौ रुपये होते हैं जो नॉन रिफंडेबल होती है। और अपवार्ड लगाने के बाद अपन को अपने से फिल किया है उससे पहले वाली कॉलेज, जस्ट यदि अपन को पाँचवें नंबर की कॉलेज मिली है तो उससे पहले वाली कॉलेज में सीटें खाली है, यदि चार नंबर, तीन नंबर, दो नंबर, एक वाली में, तो वो कॉलेज आपको मिल जाएगा। और यदि वो कॉलेज नहीं मिलता है तो ये कॉलेज तो आपका रहेगा, ये तो आपके लिए सेफ है, जो मिला है वो तो रहेगा। तो ये तो हो गई अपवार्ड की बात। हो सकता है वो, उम्मीद करता हूँ आपको अपवार्ड है वो समझ में आ गया होगा अपवार्ड क्या होता है। अपवार्ड का मतलब ऊपर वाला जो आपने पहले फिल किया था वो कॉलेज में सीटें खाली है तो वो कॉलेज आपको मिल जाएगा, उसकी कुल शुल्क होता है वो आपको जमा करके अपवार्ड लगा सकते हो। इसके बाद बात करते हैं कि जो अपवार्ड आप कब तक लगा सकते हो, तेरह इसका अपवार्ड का ऑप्शन रहेगा आपको बीस दस दो हज़ार बीस तक। इसके बाद चौबीस तारीख को सेकंड लिस्ट आएगी और सेकंड लिस्ट में भी आप छब्बीस तारीख को अपवार्ड लगा सकते हो। और फिर इसके बाद पाँच जो अट्ठाईस तारीख है उसको कॉलेज में आपको जाना होगा। जी दोस्तों, ये तो हो गई पूरी फर्स्ट काउंसलिंग। इसके बाद क्या होता है, यदि सीटें बचती है तो स्पॉट काउंसलिंग चालू होती है, ऑनलाइन स्पॉट काउंसलिंग। जी दोस्तों, हर बार होती है ये, जब से जो जेट चालू हुआ है जब से स्पॉट काउंसलिंग होती है, स्पॉट काउंसलिंग भी होती है और ऑन the spot counselling भी होती है। तो सबसे पहले बात करते हैं स्पॉट काउंसलिंग। तो स्पॉट काउंसलिंग तीस दस दो हज़ार बीस से होगी। जी दोस्तों, स्पॉट काउंसलिंग में क्या करना होगा कि आपको सीटें पता चल जाएगी कौन कौन सी कॉलेज में कितनी खाली है। जी दोस्तों, जो सीटें खाली है वो आपको खाली सीटें पता चल जाएगी। तो आप पहले सारी गवर्नमेंट कॉलेज भर दे फर्स्ट बार में, और यदि आपको प्राइवेट कॉलेज लेना ही हो तो फिर क्या करना है कि जो स्पॉट काउंसलिंग होगी, स्पॉट काउंसलिंग में आप प्राइवेट कॉलेज फिल कर देना। प्राइवेट कॉलेज की सीटें लास्ट तक खाली रहती है तो आपको प्राइवेट कॉलेज की है स्पॉट काउंसलिंग में ही आपको कॉलेज मिल जाएगी। तो आप पहले क्या करना, सारी गवर्नमेंट्स भर देना, जो फर्स्ट लिस्ट है, फर्स्ट ये आएगा, फर्स्ट काउंसलिंग चालू होगी नॉर्मल वाली, उसमें स्पॉट काउंसलिंग क्या होती है कि आपको दोबारा से अप्लाई करना होता है, केवल कॉलेज कॉलेज फिल करना होता है और कुछ नहीं करना, आपको डॉक्यूमेंट सब कुछ वे के वही रहेंगे, सेम रहेंगे, आपको केवल कॉलेज कॉलेज फिल करना है। जिन जिन कॉलेजों में सीटें बची है उन उन कॉलेजों को आपको दोबारा से फिल करना होता है। जिनको कॉलेज नहीं मिला है तो उनको क्या करना होता है, दोबारा से स्पॉट काउंसलिंग में अपन को ऑनलाइन सीटें हैं, ऑनलाइन सीट कॉलेज है वो फिल करनी होती है स्पॉट काउंसलिंग में। तो ये हो गई स्पॉट काउंसलिंग। फिर इसके बाद क्या है, स्पॉट काउंसलिंग की जो लास्ट डेट है तीन ग्यारह दो हज़ार बीस है, और इसकी जो सूची आएगी, जी दोस्तों सूची आएगी वो छः ग्यारह दो हज़ार बीस को आएगी, और ऑनलाइन फीस जमा होगी नौ ग्यारह दो हज़ार बीस को, और कॉलेज में रिपोर्टिंग दस ग्यारह दो हज़ार बीस को। इसके बाद चालू होगा on the spot counselling, on the spot counselling. अब अपन बात करते हैं ऑन the spot counselling क्या होता है।
इनके बाद भी दोस्तों कई सारी सीटें खाली रहती है। सीटें खाली कैसे रहती है कि अभी आईसीआर की काउंसलिंग लेट चालू हो रही है, बीएचयू की होगी, तो कई सारे बच्चे हैं जो मेन जो बड़ी कैंपस होते हैं, बड़ी यूनिवर्सिटियाँ होती है अपने राजस्थान की, उसमें भी सीटें खाली रह जाती है। तो ये होता है कि कई स्टूडेंट्स ऐसे होते हैं जिनके कम मार्क्स होते हैं, जी दोस्तों जिनके कम मार्क्स होते हैं उनको भी स्पॉट काउंसलिंग में मिल जाती है या ऑन द स्पॉट काउंसलिंग में उनको अच्छी कॉलेज मिल जाती है। वो कैसे मिलती है कि जो बच्चे हैं वो कॉलेज छोड़ देते हैं। कई सारे बच्चे ऐसे होते हैं जिनका आईसीआर में हो जाता है या बीएचयू में हो जाता है या कुछ और रीज़न रहता है जिसकी वजह से वो मेन कैंपस को भी छोड़ देते हैं और अपने आईसीआर में बेस्ट कॉलेज में चले जाते हैं, तो उनकी वो सीट खाली हो जाती है। तो फिर उस सीट के लिए आपको स्पॉट काउंसलिंग होगी, ऑन द स्पॉट काउंसलिंग होगी। तो ऑन द स्पॉट काउंसलिंग क्या होती है? ऑन द स्पॉट काउंसलिंग में आपको डॉक्यूमेंट्स लेके, जी दोस्तों जो भी डॉक्यूमेंट्स आपको चाहिए होंगे वो डॉक्यूमेंट्स आपको बता देंगे जब चालू होगी, जब जब अभी शेड्यूल डाला नहीं है कि उसमें कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स चाहिए होंगे, तो वो डॉक्यूमेंट्स लेके और आपको सारा परफॉर्मा लेके और हैंड टू हैंड फीस वीस सब लेके उसी दिन उसी दिन आपको मेन कैंपस में पहुंचना होता है। जैसे कि अभी आपके जो जोबनेर यूनिवर्सिटी है तो जोबनेर यूनिवर्सिटी के अंडर में जो जो कॉलेज आती है उसकी एक जगह हो जाएगी, कहीं भी जयपुर में जो जयपुर का दुर्गापुरा वाला वहाँ पे, या बीकानेर यूनिवर्सिटी है तो बीकानेर पूरी जिसके जितनी उसके कॉलेज में जिसके जितने अंडर में बीकानेर के अंडर में जितनी कॉलेज आती है उनकी सबकी एक दिन हो जाएगी। जोधपुर के अंडर में जितनी कॉलेज आती है उनकी सबकी एक दिन ऑन द स्पॉट काउंसलिंग. तो ऑन द स्पॉट काउंसलिंग में क्या होता है, आपको कॉलेज में पहुंचना होता है, आपको कॉलेज में खुद को पहुंचना होता है दोस्तों अपने डॉक्यूमेंट्स लेके, और वहाँ पे फिर हैंड टू हैंड जिनको कॉलेज मिलता है तुरंत मिलता है और उसी दिन आपकी फ़ीस जमा हो जाती है, उसी दिन आपका सब काम रेडी हो जाता है, डॉक्यूमेंट्स वॉक्यूमेंट्स सब आपके वहीं जमा हो जाते हैं। डॉक्यूमेंट्स की बात करें तो आप अपने मूल निवास, जाति प्रमाण पत्र, आय प्रमाण पत्र, आय वाई बाद में भी लग जाएगा, लेकिन मूल मूल निवास, जाति प्रमाण पत्र और जो एक बनेगा दोस्तों, यदि आपकी गैप है, यदि आपने पहले 2018 में या 2019 में आपने पास कर ली थी तो उसका एक गैप सर्टिफिकेट बनेगा। और इसके अलावा फ़ोटो चाहिए, जो सेम फ़ोटो जो आपके इसमें फिल किए हैं वो फ़ोटो चाहिए, आधार कार्ड चाहिएगा। तो ये कॉमन से डॉक्यूमेंट्स है, ये सब डॉक्यूमेंट्स चाहिए। इनकी जब काउंसलिंग चालू होगी, जब हम और डिटेल से लिस्ट बता देंगे, कॉलेजों में सीटें बता देंगे, सब कुछ, कौन सी कॉलेज में कितनी फ़ीस लगती है, कितनी सीटें हैं, ये सब चीज़ें ध्यान रख के ही आप काउंसलिंग कराएँ। काउंसलिंग में पहले सबसे पहले आप गवर्नमेंट सीटें हैं, गवर्नमेंट कॉलेजें फिल करें, पहले पाँचों यूनिवर्सिटी, उसके बाद में जो गवर्नमेंट कॉलेजें आती हैं उनके अंडर में वो फिल करें। यदि आपको प्राइवेट कॉलेज लेने का विचार हो तो प्राइवेट कॉलेज आप स्पॉट काउंसलिंग में ले लेना, ऑन द स्पॉट काउंसलिंग में ले लेना, इनमें सीटें लास्ट तक खाली रहती है और ईजिली मिल जाती है। जो ये गवर्नमेंट कॉलेजें होती है इनमें इनकी भी जो फीस होती है वो फीस स्ट्रक्चर सब कुछ शेड्यूल है, वो भी जारी नहीं हुआ है, नौ तारीख को जारी हो जाएगा। तो उसके बाद हम और आपको डिटेल से बता देंगे। यदि फिर भी आपका कुछ डाउट कन्फ्यूजन रहता है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। लेकिन आप एक चीज़ ध्यान रखिएगा कि अपने डॉक्यूमेंट्स से जैसे कि मूल निवास हो गया, जाति प्रमाण पत्र हो गया, ये अभी से रेडी रखिए। इनमें क्या है, बनवाने में टाइम लगता है, तो इनको आप अभी से ही रेडी रखिए। मूल निवास हो गया, जाति प्रमाण पत्र हो गया, ये दो डॉक्यूमेंट्स ऐसे हैं जिनको बनवाने में आपको टाइम लगेगा, तो इनको अभी से ही आप रेडी रखें। और अपने आधार कार्ड में कोई मिस्टेक हो उन सबको ये सब अपनी करेक्शन वरेक्शन जो करवाना हो वो सब कुछ करवा ले इजीली, और सब कुछ डॉक्यूमेंट्स रेडी रखे। डॉक्यूमेंट्स के बारे में और ज़्यादा जानकारी के लिए हम बता देंगे आपको। इतना ही था आज के वीडियो में। धन्यवाद दोस्तों। यदि आपको डाउट कन्फ्यूजन रहता है तो आप कमेंट कर सकते हैं।